Good morning my dear student, chapter 2 आज इसके सॉल्यूशन की बात करते हैं अपना मॉड्यूल के। चैप्टर 2 में सबसे पहले अपन बात करेंगे नॉलेज बास्केट, ठीक है। चलिए question number 1, which of the following is not a compound. जो कंपाउंड नहीं है, सोडियम क्लोराइड कंपाउंड है, वाटर कंपाउंड है, आयरन फिलिंग, आयरन फिलिंग यानी आयरन के पाउडर यानी आयरन के छोटे छोटे फिलिंग्स जो टुकड़े क्या बोलते हैं अपन, जो आयरन छीलते हैं वो एलिमेंट है। Next, which of the following forms a true solution in water. तो ट्रू सॉल्यूशन पानी में स्टार्च नहीं डिसॉल्व कर सकते, कोलाइडल बनेगा, ये ट्रू सॉल्यूशन बनेगा। चाक पाउडर बनाएंगे तो सस्पेंशन हो जाता है, एग एल्बुमिन ये भी ट्रू सॉल्यूशन नहीं बनेगा। तो sugar is a true solution. Which of the following statement is not, not true about true solution. आइए ट्रू सॉल्यूशन के लिए क्या चीज करेक्ट नहीं है, not true. It can pass through filter paper, सही है। It is homogeneous in nature, बिल्कुल सही है। At constant pressure particle of solute settle down, constant pressure पे पार्ट अजीब सा कुछ लग रहा है, तो ये जो है ये form a true solution in the solute can easily be recovered by the, ये तो आपको पता ही है। तो सीधी सी बात है, third option is incorrect and the correct answer. Next, the concentration of solution is the mass of the solute gram in which is present in mass of solute present in the solution. Solution 10 gram solvent, 10 gram solution, 10 gram of solution, 100 gram of solvent, 100 gram of solution. तो भैया इसका जो आंसर है 100 gram of solution is correct. ये यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन है, ये सॉल्यूट है तो यहाँ सॉल्यूशन ये करेक्ट है, समझ में? मतलब सॉल्यूट है यहाँ पे तो वो गलती से टाइप हो गया, तो solution you can understand it very well. बात समझ में आई? तो you can, which of the following are homogeneous in nature? Ice and soil ना, वाटर एंड एयर ना, वुड एंड सॉइल, हाँ सॉइल एंड एयर ना। वुड और सॉइल को पाउडर फॉर्म में मिक्स करके अपन बना सकते हैं तो वो पता भी नहीं चलेगा, होमोजीनियस हो सकता है। Which of the following is not a solution? Brass, brass S C H O, kerosene water, पानी में तेल डाल दो, तेल ऊपर तैरेगा, तो सॉल्यूशन तो हो ही नहीं सकता, वो तो हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। जो हेट्रोजीनियस मिक्सचर है वो सॉल्यूशन नहीं है, और जो सॉल्यूशन है तो वो होमोजीनियस मिक्सचर है। तो इसमें होमोजीनियस कौन है? ये तीनों होमोजीनियस हैं और ये हेट्रोजीनियस है, तो ये नहीं होगा।
Which of the following can be classified as a compound? Which of the following can be classified as a compound? तो भैया मिल्क, सी वाटर और कास्ट आयरन ये एलिमेंट है, ये मिक्सचर है, ये हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। आइस मतलब पानी, और पानी मिक्सचर, कम, पानी मिक्सचर नहीं होता, कंपाउंड होता है। You can understand it. Which of the following is not a mixture? जो मिक्सचर नहीं है, sand in water, sugar solution और मिल्क, ये तीनों मिक्सचर है, अभी बता चुका हूँ। C U S O four dot five H two O, ये क्या है? कंपाउंड है, और जो कंपाउंड है वो मिक्सचर नहीं है। The element which give out harmful radiation are called, भैया जो रेडिएशन देते हैं वो रेडियो एक्टिव एलिमेंट ही होते हैं, ना नॉर्मल ना रिप्रेजेंटेटिव ना। इसको थोड़ा सा डिटेल में और समझा देंगे, ये अब क्वेश्चन आ गया तो मैं बता दे रहा हूँ, बाकी एज सच इसका क्वेश्चन नहीं है, कोई बात नहीं, आप याद रख लीजिए। Which of the following in liquid, पदिया जानते हो मरकरी, मरकरी लिक्विड होता है, मेटल है पर लिक्विड है, बस, ठीक है, याद कर लो, ये सब चीजें रट लो भैया। जैसे ब्रोमीन, जैसे इसमें ब्रोमीन, अब ये ब्रोमीन क्या गैस नहीं है, ये लिक्विड फॉर्म में होती है, समझ गए? तो ये याद कर लो, दो तीन चीजें हैं। मरकरी याद कर लो, ये ब्रोमीन वाटर है तो ब्रोमीन वाटर ही बोलते हैं क्योंकि ब्रोमीन लिक्विड फॉर्म में होता है, ब्रोमीन बोले तो भी लिक्विड ही है। ब्रास कंटेंट्स, भैया ब्रास का क्या कंटेंट होता है ये पता होना चाहिए, कॉपर एंड जिंक। अब इसमें लेके ज़्यादा कोई वाद विवाद नहीं, रट लो, कॉपर और जिंक से ब्रास बनता है, कॉपर और जिंक से ब्रास बनता है, ब्रास बनाना है तो कॉपर और जिंक चाहिए। Which of the following is the second most abundant metal? I think iron है, थोड़ा देख लेना, आयरन ही है, you can understand. Which of the following statement is not true about suspension? Suspension के लिए जो ट्रू नहीं है वही करेक्ट है। The particle of suspension can be separated from solvent by the process of filtration, ये तो सही है भाई, इसमें लिखा है नॉट ट्रू, है ना, इसको पकड़ते हैं। When the suspension is kept undisturbed the particle of suspension, ये भी सही है। द सस्पेंशन, अरे यार सस्पेंशन होमोजीनियस कैसे हो सकता है यार। Scattering of light take place, हाँ ये भी सही है। कोलाइडल सॉल्यूशन की तरह ये भी टिंडल इफेक्ट शो करते हैं। Which of the following is example of suspension? Muddy water बिल्कुल सही है, स्लेक्ड लाइम बिल्कुल सही है, पेंट्स बिल्कुल सही है, तो ऑल ऑफ these सब सही है। Now which is the example of emulsion? Emulsion मतलब ऑयल इन वाटर या वाटर इन ऑयल, या तो पानी में तेल डालो दूध की तरह, या तेल में पानी डालो ऑयल की तरह, ये जो होता है ना डिस्टेम्बर वगैरह, इसको बोलते हैं इमल्शन। समझ में आया? तो कोई भी जो क्रीम वगैरह बनती है ना, फेस क्रीम वगैरह बनती है, चाहे फेस क्रीम गर्मी की हो, समर वाली या विंटर की हो, दोनों ही कंडीशन में उसको इमल्शन बोलते हैं। तो फेस क्रीम जो है वो इमल्शन का one of the best example है, बाकी सब नहीं है, ठीक है।
When a beam of light is passed through a colloidal solution, it gets, क्या होगा भैया? स्कैटरिंग होगी और क्या होगा? स्कैटरिंग ऑफ लाइट। पास ऑन में स्कैटर हो जाता है। कौन? बीम ऑफ लाइट। तो टिंडल इफेक्ट शो करता है, पता ही है, पता ही है ना बीम ऑफ लाइट, पता है यार। ये बीम ऑफ लाइट जब इसमें से पास होता है तो क्या होता है, यहाँ पे ये, ये पार्टिकल जो भी होते हैं चमकने लग जाता है। टिंडल इफेक्ट है, आपको पूरा डिटेल में समझाया हुआ है, no need to worry about that. तो टिंडल इफेक्ट जो है उसका मतलब होता है स्कैटरिंग ऑफ लाइट। सब पढ़ा हुआ है ना, बहुत सिंपल लग रहा होगा, एक्सरसाइज में कोई डिफिकल्टी नहीं है। Which of the following will show Tyndall effect? अब भैया which of the following will show Tyndall effect? अब टिंडल इफेक्ट कौन शो करता है? सीधी सी बात है, स्टार्च सॉल्यूशन शो करता है। ये कंपाउंड तो शो ही नहीं करते, स्टार्च सॉल्यूशन यानी हेट्रोजीनियस मिक्सचर जनरली शो करते हैं। ना तो ये करेगा ना ये, ना शुगर सॉल्यूशन, क्योंकि इनमें से लाइट सीधी पास हो जाएगी। लाइट पास हो जाएगी तो वो स्कैटर्ड नहीं होगी, और लाइट अगर स्कैटर्ड ही नहीं होगी तो टिंडल इफेक्ट शो कैसे होगा? <laughs> Now which of the following is a physical change? Physical change में याद रखो जो चेंज हो रहा है वो रिकवर होना चाहिए, कंपाउंड की तरह नहीं होना चाहिए। जैसे evaporation of alcohol, melting of ice. Alcohol का इवापोरेशन कर दो, बाद में ठंडा कर दो तो वापस अल्कोहल मिल जाएगा पानी की तरह। पानी का इवापोरेशन कर दो तो कंडेंस करके वापस पानी मिल जाएगा, यानी साइक्लिक प्रोसेस होगा आंख बंद करके, तो वो फिजिकल चेंज है। मेल्टिंग ऑफ आइस, अरे आइस मेल्ट हो गया तो वापस फ्रिज में रख दे भाई, वापस आइस बन जाएगा ना, तो फिजिकल चेंज हुआ, टेंशन क्यों ले रहे हो? रस्टिंग ऑफ आयरन में थोड़ा दिक्कत है, अगर रस्ट लगने के बाद आयरन वापस रिकवर करना मुश्किल होता है क्योंकि वो एक केमिकल प्रोसेस होता है। तो आई थिंक बोथ, बोथ वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट है। क्लियर हो गया? Now question number 19, separation of salt from ammonium chloride depends on the property of. भैया अमोनियम क्लोराइड और सॉल्ट में एक चीज बड़ी डिफरेंट है, दिखने में दोनों एक जैसे लगते हैं वो अलग बात है। अमोनियम क्लोराइड को गर्म करोगे वो सीधा गैस में कन्वर्ट हो जाएगा, सब्लिमेशन। मैंने पिछले चैप्टर में भी बता दिया है सब्लिमेशन की डेफिनेशन कि when we heat a particular substance it converts from solid to gas directly, and when it is cooled it converts from gas to solid without converting in liquid state. Such type of substances are known as sublimate substance and the property is known as sublimation. Clear हो गया? ये चीज मैंने आपको पहले भी बता दी है और इसको बार-बार याद रखें तो आई थिंक सब्लिमेबल सब्सटेंस होता है कौन? अमोनियम क्लोराइड, इसीलिए उसको सेपरेट कर लेते हैं। सेपरेट करना सब आपको मैंने लास्ट उसमें भी बताया था। सब्लिमेशन का मतलब carbon burned in oxygen to form carbon dioxide, carbon को बर्न किया ऑक्सीजन में, you will get carbon dioxide. अब इसमें कौन सी बड़ी बात है भैया, सीधी सी बात है, ये कंपाउंड है और ये एलिमेंट है।
सिमिलर टू ऑक्सीजन ना, सिमिलर टू कार्बन ना, totally different from both carbon and oxygen. Common sense की बात है। कंपाउंड की प्रॉपर्टी उसके कॉन्स्टिट्यूएंट से अलग होती है, पूरा डिटेल में समझा चुका हूं। 21, मिल्क इमल्शन है, कंपाउंड हो नहीं सकता, सॉल्यूशन हो नहीं सकता और जेल हो नहीं सकता, हो नहीं सकता, तो ये हो गया, ठीक है। Next, which of the following statement is true? Is true, इस पर थोड़ा कंसंट्रेट कर लिया करो, इज करेक्ट, इज इनकरेक्ट, है ना, ध्यान से देखना, ठीक है। Colloidal solution do not show Tyndall effect, incorrect है। Colloidal solution show Brownian movement, ये करेक्ट है। कोलाइडल सॉल्यूशन आर होमो, ये इनकरेक्ट है। Size of colloidal solution less than 1 mm, गलत है। 1 एम एम से ज़्यादा होती है, 1 एम एम से कम होती है ट्रू सॉल्यूशन हो जाता है। 1 एम एम से कम ट्रू सॉल्यूशन, 100 एम एम से ज़्यादा सस्पेंशन, और 1 और 100 के बीच में कोलाइडल सॉल्यूशन। तो आंसर इज बी। क्लियर हो गया। नेक्स्ट, ढोकला, ढोकला सॉफ्ट होता है ना, soft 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 soft, cake की तरह थोड़ा सॉफ्ट होता है, तो सॉलिड के अंदर क्या भरी हुई है? गैस। अरे भैया गैस इन सॉलिड। <laughs> समझ में आ गया? ध्यान से पढ़ा तो मजा आ रहा है ना, फटाफट सॉल्व हो रहा है question. A student take some water in a beaker and heats it, गरम कर रहे हैं, over the flame for determining it boiling point. हमें उसका पता करना बॉइलिंग पॉइंट कितना है। गरम करो थर्मोमीटर लगा के। He keeps on taking the temperature of the reading he observed at the temperature of the water. मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक्टिविटी है, कंटेनर के अंदर आप थर्मोमीटर डाल के उसको बॉईल करते जाओ, बॉईल करते जाओ, टेम्परेचर बढ़ाते जाओ, ठीक है। अब टेम्परेचर बढ़ता जाएगा तो थर्मोमीटर में जो मरकरी है वो ऊपर आता जाएगा। एक कंडीशन ऐसी आएगी कि आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो लेकिन थर्मोमीटर में मरकरी एक, एक पर्टिकुलर स्टैंड पे आके फिक्स हो गया, अब मैं चढ़ेगा नहीं। अब मत चढ़ भाई, तू कांस्टेंट है ना, हो गया ना, अब तो नहीं जाएगा ना, बस। तो पहले तो बढ़ेगा फिर कांस्टेंट होगा, तो वही हमारी वैल्यू होगी। अब keeps on, uh, increasing, uh, regularly, keeps on decreasing irregularly, first increase slowly, then decrease rapidly and evenly becomes constant, first increase gradually and become constant. ये बात कुछ समझ में आई, अर्थात फोर्थ ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। The Brownian motion colloidal is due to, पहले ही बता दिया है कि कोलाइडल सॉल्यूशन जब आप बनाते हैं तो एक दूसरे को हिट करते हैं, कौन? डिस्पर्जन मीडियम और डिस्पर्जन फेज, तो दोनों एक दूसरे को हिट करते हैं, तो इस तरह से उनके अंदर एक zig zag zig zag zig zag motion होता है, जिसे हम बोलते हैं Brownian motion, bombardment of molecular dispersion medium on the colloidal particle. समझ में आई बात?
26 question, ice is floating in the water the beaker, ये लास्ट उसमें भी कराया था मैंने। तो इसमें क्या होता है कि ये, उम, आइस जो, उम, एक कंटेनर, मैंने लास्ट, लास्ट चैप्टर के वीडियो में डिटेल में समझा दिया है। एक गिलास पानी लो, उसमें आइस डाल दो, आइस डालने के बाद पानी का लेवल बिल्कुल फिक्स होना चाहिए। अब उस आइस को मेल्ट होने दो, जैसे ही आइस मेल्ट होने लगेगा तो पानी बाहर नहीं आएगा, तो लेवल जो होगा वाटर वो सेम होगा। No need to worry about that. The following substances are added to the water in four separate beakers as shown in figure and stirred well. The transparent and homogeneous solution is formed in the beaker. भैया इसमें डाला केरोसिन पानी में, इसमें डाला शुगर और इसमें डाला साबुन और इसमें डाला मिल्क। कॉमन सेंस की बात है। तो, अ, ट्रांस होमोजीनियस सॉल्यूशन कब बनेगा? होमोजीनियस सॉल्यूशन बनेगा शुगर और पानी डालने पर। समझ में आई बात? तो ये शुगर और पानी डालने पर ये होमोजीनियस सॉल्यूशन बनेगा। ज़्यादा सवाल को बड़ा कॉम्प्लिकेटेड तरीके से दिखाया, सवाल का मीनिंग कुछ भी नहीं है, बस ट्रू सॉल्यूशन कौन सा बनेगा, होमोजीनियस कौन सा बनेगा। चलिए कोई बात नहीं। Two substance A and B, अब सब सुन समझना कितना सिंपल सवाल है, बड़ा देख करके <laughs> डरना नहीं। A and B are well made to react the form and substance A two. A और बी मिलके ए टू बी बना रहे हैं, बस ए और बी मिलके ए टू बी कोई कंपाउंड बना रहे हैं। अब आपने ये ए और बी, अ, मिलके ए टू बी बनाया। Now the following statement become the reaction is incorrect, react this reaction are incorrect. इसमें कौन सा स्टेटमेंट है जो ये कहता है कि ये जो स्टेटमेंट गलत है? आसान शब्दों में आपको बस वही चेक करना है। Uh, the product A to B shows the property of the substance A and B, गलत है। कंपाउंड है तो कॉन्स्टिट्यूएंट की प्रॉपर्टी बिल्कुल भी शो नहीं करेगा, और जो शो करेगा वो कंपाउंड नहीं होगा। कंपाउंड कभी भी अपने कॉन्स्टिट्यूएंट की प्रॉपर्टी, कंपाउंड कभी भी अपने कॉन्स्टिट्यूएंट की प्रॉपर्टी शो करते नहीं, और जो कॉन्स्टिट्यूएंट की प्रॉपर्टी शो करते हैं वो कंपाउंड होते नहीं, वो मिक्सचर होते हैं। बात समझ में आई? यही तो मेजर डिफरेंस है, यही तो मेजर डिफरेंस है कंपाउंड और मिक्सचर का। तो भैया पहला तो बिल्कुल ही गलत है, यानी हमारे आंसर में सही है, यानी फर्स्ट इनकरेक्ट ये हमारे आंसर में सही है। The product will always have the fixed composition ना, ये कंपाउंड की प्रॉपर्टी, ये इनकरेक्ट नहीं है, करेक्ट है। The product so formed can not be classified as a compound, ना ना ये कंपाउंड है भाई, तो ये, ये भी हमारी इनकरेक्ट है, तो सही होगा। The product so formed is an element ion, जो ये प्रोडक्ट बना ये एलिमेंट है ना भाई, ये तो कंपाउंड है, तो ये भी गलत है। First, third and fourth, second option is correct, second option is correct. भाई अब ये बात समझ में आनी चाहिए। नेक्स्ट है, two chemical species X and Y compound together to form a product P which contains X and Y both, both X and Y. अब देख लो भाई, ये तो प्रोडक्ट है, X and Y can not be broken down into simpler substance. ये प्रॉपर्टी समझा रहा है अपने को एक्स और वाई की, कि एक्स और वाई को आप ब्रोक नहीं कर broke, you can't broke X and Y into simpler form. इसका मतलब एक्स और वाई कंपाउंड है, एक्स और वाई कंपाउंड है by the simple chemical reaction. Which of the following, uh, species X and Y and are correct? चलिए देख लेते हैं कि इसमें कौन सी चीज करेक्ट है। पी इज ए कंपाउंड, सही है। X and Y are compound, ये भी सही है। X and Y are element, P as a fix composition, हाँ ये भी सही है। जब इसको आप सिंपलर सब्सटेंस में ब्रेक नहीं कर सकते तो वो एलिमेंट तो नहीं ही होगा। तो वन, सेकंड और फोर्थ अगर ये देखा जाए तो भी सही है। और अगर मान लो X and Y can not be broken down into simpler substance, ऐसे समझे तो एक्स और वाई एलिमेंट होना चाहिए। अगर आप कंफ्यूज होए तो फिर क्या करें बताओ। पी कंपाउंड है, ये तो सही है ना, ये ये तो सही है ना। अब which can not be broken down into simpler substances, ये कंपाउंड है क्या? अगर कंपाउंड होगा तो क्या सिंपलर सब्सटेंस में ब्रोक, मतलब can we break it into simpler substance? Say yes और नो। We can break. समझे? कंफ्यूज हुए कि नहीं हुए? देखो कंपाउंड है, कार्बन डाइऑक्साइड है, मैं उसको कार्बन और ऑक्सीजन में ब्रेक कर सकता हूं, वाटर को हाइड्रोजन ऑक्सीजन सिंपलर में ब्रेक कर सकता हूं। पहली बार में ये गलती हो जाती है एग्जाम में, जल्दबाजी में, मुझसे भी हुई थी, इसलिए समझा रहा हूं, ध्यान से समझ लेना। सिंपलर सब्सटेंस को कभी भी सिंपलर सब्सटेंस में और डिवाइड नहीं कर सकते, जो खुद ही सिंपल है उसको और क्या सिंपल करोगे। सिंपल वही डिवाइड होता है जो कॉम्प्लिकेटेड हो। समझ में आई बात? तो कॉम्प्लिकेटेड कौन है? अगर एक्स और वाई को आप सिंपलर सब्सटेंस में डिवाइड नहीं कर सकते तो वो एलिमेंट है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर मान लीजिए पी कंपाउंड है, अब देखना इसको मैं चेंज करता हूं, थोड़ा समझ में आ जाएगा। देखो पी अगर कंपाउंड है तो ये तो सही है, एक्स और वाई कंपाउंड होंगे तो फिर उसको सिंपलर सब्सटेंस में ब्रेक नहीं कर सकते, ये स्टेटमेंट गलत होगा। तो अगर आप उनको ब्रेक नहीं कर सकते तो एक्स और वाई हो गए एलिमेंट्स, और पी का फिक्स कंपोजिशन है क्योंकि वो कंपाउंड है, तो वन थ्री एंड फोर। अब समझ में आया? कंफ्यूज हो गए और कंफ्यूजन क्लियर कर दिया। क्लियर है ना बेटा, ध्यान रखना। Now which of the following reaction leads to the formation of substance in the colloidal state. Colloidal state का मतलब होता है एक मिक्सचर बने। मिक्सचर कैसे बनेगा थोड़ा ध्यान से समझना। ये एक तरह से डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है जिसमें कोलाइडल सॉल्यूशन नहीं बन रहा। ये भी एक तरह से कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, इसमें कोलाइडल सॉल्यूशन नहीं बन रहा। ये एक तरह से आ, मतलब ये भी डिस्प्लेसमेंट मतलब ऑक्सीडेशन टाइप की रिएक्शन है, या ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो भी है वो है। और last but not the least, अब इसमें देखो ये सल्फर का पानी के साथ और नाइट्रिक ऑक्साइड के साथ एक मिक्सचर बन रहा है। सल्फर उस पानी के अंदर डिसॉल्व होके एक कोलाइडल सॉल्यूशन बना रहा है। यहाँ पे कोई भी कोलाइडल सॉल्यूशन सॉल्वेंट और सॉल्यूट यानी डिस्पर्जन फेज और डिस्पर्जन मीडियम वाली चीज नहीं है। तो option fourth should be correct. बात समझ में आई? मैच द कॉलम, यार ये मैच द कॉलम तो आप अपने आप ही कर लो, I think इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एसीटोन और वाटर है, अब एसीटोन और वाटर को आप कैसे अलग करोगे? डिस्टिलेशन से, और तो कुछ है ही नहीं। इथेनॉल और वाटर है, इथेनॉल और वाटर को आप अलग करोगे सेपरेशन बाय सब्लिमेशन। समझ में आई बात? ठीक है, सब्लिमेट करके। वाटर मरकरी और बेंजीन है तो इसको आप अलग कर दो सेपरेटिंग फनल से, क्योंकि मरकरी है और वाटर है तो वो डेंसिटी की वजह से अलग सेपरेट हो जाएंगे, नीचे बैठ जाएगा। आयोडीन चॉक मिक्सचर है तो आयोडीन चॉक मिक्सचर जो होगा वो आप अलग कर सकते हो सब्लिमेशन से। कोलाइडल सॉल्यूशन को सेंट्रीफ्यूगेशन से, वाटर सैंड को सेडिमेंटेशन से, वाटर सैंड वैसे ही नीचे बैठ जाएगा। तो इस तरीके से आप देखना, तो I think option four should be should be correct after complete analysis of that system. Clear है? ये कॉलम्स को आप एनालिसिस कर लो, option four should be correct. Clear हो गया? बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है ना? वो आप सेपरेशन का हमने बता ही दिया है। Which of आप कॉलम देखो, वाटर क्या है चेक कर लो भैया, कंपाउंड है और क्या। वाटर जो है वो कंपाउंड है। रॉक्स क्या है, हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। एयर क्या है, होमोजीनियस मिक्सचर है। मिल्क क्या है, इमल्शन है। कॉपर क्या है, एलिमेंट है। और शुगर क्या है, कंपाउंड है। तो I think, अ, ये सारी चीजें आपको फर्स्ट उसमें मिल जाएगी। फर्स्ट का डी देख लो अपने हिसाब से। वाटर प्योर सब्सटेंस है, रॉक्स हेट्रोजीनियस है, है ना। एयर होमोजीनियस मिक्सचर है। मिल्क, फोर्थ में मिल्क इमल्शन है, फिफ्थ में कॉपर क्या है, एलिमेंट है, और शुगर कंपाउंड है। वही मैंने बताया था, वही इसमें मैंने चेक किया, हो जाएगा आपसे, ठीक है। अब देखिए, ये देख लीजिए, मेटल नॉन मेटल की प्रॉपर्टी के ऊपर है। अगर आप थोड़ा सा देखेंगे तो मेलिएबल कौन होता है? मेलिएबल होता है जब शीट में आप उसको बना सकते हैं। डक्टाइल कौन होता है? जिसके वायर बना सकते हो। हार्ड कौन है? डायमंड हार्ड है। कंडक्टर इलेक्ट्रिसिटी कौन है? ग्रेफाइट है। लस्टर कौन है? आयोडीन है। लिक्विड कौन है? ब्रोमीन। थोड़ी देर पहले बताया था ना, ब्रोमीन को अपन वाटर की फॉर्म में लिख सकते हैं। तो इसका जो आंसर है वो सेकंड ऑप्शन होगा, आप देख लो। सेकंड ऑप्शन में फर्स्ट का एफ, सेकंड का डी, थर्ड का ई। हार्ड डायमंड होता है, है ना। कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी ग्रेफाइट जो है वो मेटल की तरह कंडक्टर होता है, है ना। और फिफ्थ का बी, लस्टर आयोडीन चमकता है मेटल की तरह, और ब्रोमीन लिक्विड होता है। बात समझ में आई? बात समझ में आई? क्लियर हो गया ना? ये ऐसे तो कॉलम तो आप प्रॉपर्टी देख के आराम से मैच कर सकते हो, तसल्ली से काम करना, इसमें जल्दबाजी मत करना कि सर जल्दबाजी में, क्योंकि एक भी पॉइंट से गड़बड़ हो सकती है। वैसे इसकी ट्रिक भी होती है मोस्टली, दो तीन को पकड़ के चलो अपने आप समझ में आ जाएगा। जैसे मान लो अगर मैं थोड़ा सा इसको ऑब्जर्व करूं, देखो बता रहा हूं तरीका, देख लो, अगर नहीं समझ में आए तो पूछ लेना। जैसे मान लो मैं इसको देख रहा हूं बहुत ध्यान से, अब मेरे दिमाग में चल रहा है कि यार डक्टाइल क्या होता है, मेलिएबिलिटी तो मुझे पता ही है, बीटन इनटू शीट। तो अब ये देखो एफ कहाँ पर है, तो देखो तीन में एफ है, इसका मतलब ये वन तो कट ही गया, वन को तो भूल जाओ। अब इन तीन में अगला देखो डक्टाइल, डक्टाइल का मतलब क्या होता है, ड्रॉन इनटू वायर, डी। तो डी कहाँ पर है, इसमें, बाकी इनमें ए और सी में है। तो कॉमन सेंस की बात है, अगर मान लो डी भी कॉमन मिल जाते तो फिर एक और देखते, थोड़ा सा ऐसे भी करके आप टाइम बचा सकते हो एग्जाम में। मैं जनरली ऐसे ही सॉल्व करता हूँ, क्योंकि प्रॉपर्टी तो याद है ही सही, तो ज़्यादा दिमाग क्यों लगाए फालतू। ये देख लो भैया डी है, है ना, बाकी ये दोनों और ये तीनों अलग अलग, ये फर्स्ट वाला तो पहले ही अलग हो गया, बाकी इन दोनों को अपन ने अलग, बस सेकंड ऑप्शन कर दो।
None of these, all of these, तो ऐसा कुछ है ही नहीं इसमें, तो कोई टेंशन ही नहीं है। 34, अब 34 में देखिए, अब ये डाइजेशन है। डाइजेशन कौन सा चेंज होता है? केमिकल चेंज होता है। डाइजेशन केमिकल चेंज होता है। अब यहाँ देख लो, आपको पता ही है। तो वन का ई, अब इसी मेथड से करते हैं, वन का ई। अब देखो वन का ई, वन का ई, तो इस सेकंड वाले में एफ है, इसको अपन हटा देते हैं क्योंकि सेकंड में, अब ये इन तीनों में पकड़ के चलते हैं। दूसरा कंडेंसेशन। अब कंडेंसेशन कौन सा चेंज है, फिजिकल चेंज है या केमिकल चेंज है? तो ये फिजिकल चेंज होगा। तो कंडेंसेशन फिजिकल चेंज है। तो सेकंड में एफ, यहां भी एफ, यहां भी एफ। अरे वाह, गड़बड़ हो गई यार। <laughs> तीसरा पढ़ते हैं सोनोरस। सोनोरस साउंड सिर्फ और सिर्फ मेटल निकालते हैं, तो ए, ये बी और ये ए, हाँ तो ये ए है, तो इस थर्ड वाले को अपन हटा देते हैं, है ना। अब अपने दो तो हट गए ट्वेंटी ट्वेंटी में, सेकंड और अब आंसर फर्स्ट और फोर्थ में से कोई एक है। आंसर फर्स्ट और फोर्थ में से कोई एक है। फोर्थ नंबर पे बोरोन, बोरोन क्या है? मेटलॉइड है, चलो नहीं आता कोई बात नहीं। एरोसोल क्या है? स्मोक है, स्मोक एरोसोल होता है ना। पेट्रोलियम तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से ही अलग होता है, तो ये देख लो डी, यहां पर भी डी, यहां पर भी डी है। तो भैया फिफ्थ नंबर पे एरोसोल, एरोसोल क्या है? स्मोक है, यहां भी डी, यहां भी डी, भैया बहुत खतरनाक है तो। और फिर फोर्थ नंबर पे बोरोन, मेटेलॉइड अपने आप आ ही जाएगा, तो ये बी आ गया। तो इस तरीके से आप इसको पकड़ के चल सकते हैं। देख लो भाई, देख लो, सिक्स्थ नंबर पे पेट्रोलियम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन पकड़ लो, यहां पर सिक्स्थ नंबर पे सी है, फोर्थ, फोर्थ ऑप्शन चेक कर लो, सी है। तो आप यहीं पर भी पकड़ सकते हो कि first answer first option correct है। यानी आपको ये सब प्रॉपर्टी आती है, समझाया हुआ है, तो इसको लेके परेशान होने की जरूरत नहीं। बस ये है कि मैच द कॉलम में टाइम कैसे बचे वो आप देख सकते हो। अब जैसे ये है, इसको पकड़ के चलो, इसको कैसे देखोगे आप? आइए इसको देख लेते हैं। अगर मान लीजिए ब्रेकिंग ऑफ ग्लास, अब ब्रेकिंग ग्लास टूट के कुछ नया तो बन नहीं रहा, कांच तो कांच ही रहेगा। तो ये हो गया फिजिकल चेंज। फर्स्ट का सी है ना, तो फर्स्ट का सी, ये रहा फर्स्ट का सी, यानी ये वन ऑप्शन हटा दिया जाए। बिल्कुल मैंने तो बिल्कुल काट ही दिया, मेरे पास ऑप्शन है, आप लोग अपने हिसाब से देखना। Rusting of iron, chemical change. अब देखो फर्स्ट में सी और सेकंड में ई सब में लिखा हुआ है, इसका मतलब ये दोनों तो करेक्ट हैं, तो सेकंड को चेक ही नहीं करना, <laughs> डायरेक्ट लगा दो आंसर क्या भाई सेकंड का ई, क्योंकि तीनों में यही है। थर्ड में मिक्सचर ऑफ सॉलिड, मिक्सचर ऑफ सॉलिड जो होता है वो separation by sublimation by sublimation, या तो सब्लिमेशन से सेपरेट करो या मैग्नेट से सेपरेट करो, बात तो सही है। और दूसरा एफ पकड़ के चलें, अगर एफ देखें तो fractional distillation of liquid in air, तो ये तो कभी हो ही नहीं सकता। कौन सा? थर्ड, थर्ड वाले को भी बिल्कुल लाइन मार दो, भूल जाओ। अब देखो ये ए और ए, ये एफ और एफ, यानी फोर्थ में एफ, फोर्थ कौन सा है? ये और एफ, ये इन्होंने अपने आप दे दिया तो हाथों हाथ लगा दो, दोनों में सेम है ना तो लगा दो। फिफ्थ में B, solution of immiscible liquid, immiscible liquid को अपन सेपरेटिंग फनल से सेपरेट करते हैं बी, और इन्होंने दिया है डी, डी मतलब कंपाउंड, तो भैया भूल जाओ। अब फिक्स कंपोजिशन देखने की भी जरूरत नहीं, यहीं पे आ गए तो यहां आते ही आप इसको करेक्ट ऑप्शन सेकंड कर सकते हो। यानी ये सब चीजें आपको पता है, मैं बस ऐसे ही आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि एग्जाम में टाइम कैसे बचाने को, लेकिन अगर एग्जामिनर होशियार है, उसने बहुत ज़्यादा क्लोजली वो दिए हैं तो फिर तो भैया आपकी नॉलेज काम आएगी। लेकिन ये जरूर है कि फिर भी 80% तो हो ही जाएगा कहीं ना कहीं, ठीक है। तो इस प्रकार से ये कंप्लीट होता है अपना नॉलेज बास्केट, ठीक है। अब आगे अपन बात करते हैं सेकंड एक्सरसाइज की, कॉम्पिटेटिव स्टफ, ठीक। नॉलेज बास्केट कंप्लीट हो गया, आइए फटाफट इसको करते हैं। Which one of the following is not a solution? अरे भैया सॉल्यूशन कौन नहीं है? एचसीएल कंपाउंड है, ब्रास आ, थोड़ा देखते हैं, S C H O plus water mixture हो सकता है, केरोसिन और वाटर सॉल्यूशन नहीं है, वाटर ऊपर है, वाटर नीचे, केरोसिन ऊपर है, तेल ऊपर तैरता रहेगा, तो जो मिक्स नहीं होगा वो सॉल्यूशन कैसे होगा? बात समझ में आई? बिल्कुल आई। Next, the process by which a mixture of sodium chloride and ammonium chloride can be separated is called. एक बात याद रखना मेरे बेटों, सबसे पहले कभी भी आपसे सेपरेशन की बात की जाए, एक से ज़्यादा सब्सटेंस आपस में मिक्स है और उसको सेपरेट करना है, तो सेपरेट करने में सबसे पहले दिमाग लगाना कि कहीं कोई सप्लीमेंट तो नहीं है जो सॉलिड से डायरेक्ट गैस में कन्वर्ट हो जाए। अगर कोई ऐसा हो तो सबसे पहले उसको गर्म करना। अब देखो यहाँ पर सोडियम क्लोराइड और अमोनियम क्लोराइड है, तो आपको पता होगा अमोनियम क्लोराइड सप्लीमेंट है, उसको गर्म करेंगे तो वो उड़ जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सब्लिमेशन लेंगे। आप पूरे सिस्टम को, पूरे के पूरे सिस्टम को चाइना डिश में डालो और गरम करेंगे, गरम करेंगे, गरम करेंगे, तो क्या होगा, अमोनियम क्लोराइड तो उड़ जाएगा। आपको प्रोसेस पता है, मैं वो सिस्टम नहीं बता रहा, वो फनल रख के और वो वो सब नहीं बता रहा, वो आपको पता है। एक फनल रख देंगे और फनल के यहाँ पर ये इस तरह से एक फनल रख के और यहाँ पर एक कॉटन लगा देंगे, वो आपको पता है, इसलिए मैं उस पर ज़्यादा बात नहीं कर रहा हूँ। तो सब्लिमेशन इसका <clears throat> <coughs> मेन आंसर होगा। क्लियर हो गया? Next, which of the following statement is true. अच्छा, ये कभी भी इस तरह के सवाल आए ना, which of the following is true, is false, is correct, is incorrect, language में कई बार आपको घुमाएँ तो उसको जरा ऐसे कर लिया करो पेंसिल से या पेन से। एग्जाम में देने जा रहे हो तो आप कुछ भी कर सकते हो, आपके, आप राजा हो उस वक्त, यानी यू आर द किंग, यानी डिसीजन पावर आपकी रहेगी। तो ऐसे ऐसा एक सर्किल बना लो। इज ट्रू, ट्रू मतलब जो सच है उसको ढूंढना है और सच के सिवा कुछ नहीं देखना है। Is colloidal solution do not show Tyndall effect, colloidal solution do not show Tyndall effect. भैया कोलाइडल सॉल्यूशन ही तो टिंडल इफेक्ट <laughs> देते हैं, तो ये क्या हुआ, गलत हो गया, तो ये ट्रू नहीं है। Colloidal solution show Brownian movement, ये सही है, ये पहले ही बता चुका हूँ। कोलाइडल सॉल्यूशन आर होमोजीनियस, गलत है, हिट्रोजीनियस होता है। Size of the colloidal solution less than one, less than one M M, nanometre हो गया तो ट्रू सॉल्यूशन हो गया भाई, तो ये सेकंड इज करेक्ट। नाउ ढोकला ये पिछले उसमें भी था, तो भैया gas in solid. Next, 100 gram of aqueous solution sugar content forty, uh, percent sugar by mass, how much water should be evaporated to get 50% sugar solution by mass. इस सवाल को थोड़ा ध्यान से समझना, ये न्यूमेरिकल है, थोड़ा ध्यान से समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब जैसे मैं समझाते जा रहा हूँ उसको ध्यान से एक एक पॉइंट समझते जाना, ठीक है। पहली चीज है एन 100 ग्राम एक्वा सॉल्यूशन, यानी कि, अ, अगर मैं आपसे बात करूँ तो मास ऑफ सॉल्यूशन, इसका मतलब होता है solute plus solvent equal to 100 gram, ठीक है। मास ऑफ सॉल्यूशन का मतलब solute plus solvent equal to 100 gram, ये गिवन है। ये बोल रहे हैं कि इसमें 40% शुगर है, तो सॉल्यूट कितना हुआ, मैं यही लिख रहा हूं, सॉल्यूट कितना हुआ 40 ग्राम, 100 का 40% 40 ग्राम, और सॉल्वेंट कितना हुआ <clears throat> 60 ग्राम। बात समझ में आई, दोनों चीज क्लियर हो गई? Yes sir. How much water should be evaporated to get 50% sugar solution by mass? How much water should be evaporated, कितना पानी को हम इवापोरेट कर दें कि जो सॉल्यूशन है ये <coughs> 40% की जगह 50% हो जाए। क्या ये पॉसिबल है? देखते हैं। फॉर्मूला क्या कहता है, weight by weight percentage is equal to Mass of solute upon mass of solution into hundred. ठीक है, अब भैया ये W बाई W की वैल्यू कितनी दी हुई है? 50%। मास ऑफ सॉल्यूट कितना है वो तो चेंज नहीं हो रहा है, मास ऑफ सॉल्यूशन चेंज हो रहा है। तो मास ऑफ सॉल्यूशन चेंज हो रहा है का मतलब सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट है। तो सॉल्यूट कितना है साहब? सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है मैं बार बार बोलता रहा हूं क्योंकि यही इंपॉर्टेंट चीज है। सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट। अब सॉल्यूट कितना है साहब? <clears throat> 40। सॉल्वेंट का मास कितना है वो नहीं मालूम है, कोई बात नहीं, उसको हम एक्स मान लेते हैं और यहां लिख दो इंटू हंड्रेड। अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए अपन इसको फटाफट सॉल्व कर लेते हैं। ये 50 को इससे काट दो, ये 2 हो गया और ये 2 यानी 80, ये 40 प्लस एक्स इक्वल टू 80 हो जाएगा। 40 प्लस एक्स बराबर 80, तो एक्स बराबर कितना हो गया? 40 ग्राम। यानी कि मेरे पास सॉल्यूट प्लस सॉल्यूशन अगर मान लीजिए 80 ग्राम हो जाए, सॉल्यूट तो 40 है ही, सॉल्वेंट भी 40 है, तो कितना हो जाएगा? 80 ग्राम हो जाए। और अभी मेरे पास सॉल्वेंट कितना है? 60 ग्राम, तो वाटर कितना इवापोरेट करना पड़ेगा? 20 ग्राम, तो तभी तो 40 ग्राम बचेगा। तो वाटर कितना इवापोरेट करना पड़ेगा? 20 ग्राम। तो ये पूछ रहे हैं how much water should be evaporated, कितना पानी इवापोरेट करना पड़ेगा, तो वो आंसर होगा 20 ग्राम। बात समझ में आई? Okay, next, the Brownian motion of colloidal solution is due to bombardment of, ये पहले ही बता चुका हूं, you know it very well, bombardment of molecules of dispersed medium on the colloidal particle. Disperse medium और डिस्पर्स फेज एक दूसरे पर बम्बार्डमेंट करेंगे तो ब्राउनियन मोशन करेंगे। Substance which is chemically resistant and can hold aqua regia. देखो भैया, एक ही चीज है जो चाहे कितना ही गर्म सब्सटेंस हो, कितना ही रिएक्टिव सब्सटेंस हो, उसको बियर कर सकती है। बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज में जैसे लोहा है, अब लोहा पिघलता हुआ आ रहा है गरम गरम, तो पिघलते हुए लोहे को हम किस में झेल सकते हैं? किसी दूसरे मेटल में तो झेल नहीं सकते, यानी इकट्ठा कर सकते हैं। किस में करेंगे? मिट्टी में।
मिट्टी समझते हो? तो मिट्टी के कास्ट बनाए जाते हैं, उसमें वो लोहा आते गिरता है और उसमें लोहा जब ठंडा होके जम जाता है तब वो मिट्टी के कंटेनर को तोड़ के हमको प्योर लोहा, प्योर आयरन मिलता है। इन द सेम वे यहाँ पर सिरामिक, ग्लास, फाइबर और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, इनमें से सिर्फ और सिर्फ ग्लास ही ये काम कर सकता है। आप बोलेंगे ग्लास क्यों? क्योंकि ग्लास एक तरह से मिट्टी का ही फॉर्म होता है, एक मिट्टी का ही रूप होता है, मिट्टी की एक फॉर्म होती है ग्लास। और ग्लास लेस रिएक्टिव होता है। आप देखा होगा लेबोरेटरी में कभी आप जाएंगे तो आप देखना कि कांच के ही बर्तन होते हैं, यानी कंटेनर कांच के होते हैं। जो भी एसिड होते हैं, बेसेस होते हैं, सॉल्ट होते हैं, रिएक्टिव एसिड, कंसंट्रेटेड एसिड, सब कांच के कंटेनर में रखे जाते हैं। क्यों? क्योंकि कांच के कंटेनर में एक तो वो रिएक्टिव नहीं होते क्योंकि वो मिट्टी का ही बना होता है एक तरह से। कांच मतलब मिट्टी का ही एक फॉर्म होता है। When two liquids in a mixture differ by their boiling points, which of the following is best method to separate these liquids? सीधी सी बात है, जब दो लिक्विड के मिक्सचर में बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस ज़्यादा होता है तो आप आंख बंद करके डिस्टिलेशन यूज़ कर सकते हैं। क्लियर है? एक को गर्म करोगे टेम्परेचर के अकॉर्डिंग वो मतलब आराम से सेपरेट आउट हो जाएंगे। You know it well. दो लिक्विड को सेपरेट करने का डिस्टिलेशन अच्छा मेथड है। अगर बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस कम हो तो आगे आएगा, उसको फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से सेपरेट करते हैं। Milk of magnesia is example of which type of colloidal. ये, ये जो कोलाइडल है ये है सॉल का। सॉल का जो आपकी बुक में जो पेज है, gas in liquid, solid in liquid, solid in gas, gas in solid, gas in liquid, तो milk of magnesia is the example of sol. ये सब के सब कोलाइडल सॉल्यूशन के एग्जाम्पल हैं। एक बार आप वो टेबल जरूर पढ़ लेना, आपको सब समझ में आ जाएगा। Next, china dish is brittle and heat resistant, सही बात है। ड्यूरेबल एंड हीट रेजिस्टेंट, सही बात है। ब्रिटल एंड कोरोसिव, सही बात है। कोरोसिव कैसे होगी भैया? ड्यूरेबल एंड नॉन कोरोसिव, तो भैया brittle and heat resistant. China dish को छोड़ दोगे तो टूट जाएगी, ठीक है, और हीट रेजिस्टेंट भी होती है। Next, which of the following gas is use to show the clouds of artificial smoke in the drama में जो धुआं करते हैं जनरली उसमें कौन सी गैस यूज होती है? इसमें देखो थोड़ा सा मैं आपको पहले ही समझा दूं, आंसर हम बात करें तो इसका आंसर होना चाहिए CO2, लेकिन इसमें लिखा हुआ नहीं है, मेंशन नहीं है। एक्चुअली में वहाँ पे जो धुआं के लिए जो गैस यूज़ की जाती है वो ड्राई आइस यूज़ किया जाता है। ड्राई आइस का मतलब होता है सॉलिड CO2।
CO2 को चिल्ड कर दो तो वो सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट होती है, और उसके बाद उसको ठंड मतलब गर्म करोगे, हीट दोगे तो वो डायरेक्ट गैस में कन्वर्ट होती है, लाइक सब्लिमेशन की तरह। It, it is a good sublimate substance. ये CO2 को जब चिल्ड करते हैं तो वो लिक्विड में कन्वर्ट नहीं होती, इसीलिए उसको ड्राई आइस बोलते हैं, यानी ऐसा आइस जो गीला नहीं होता। क्लियर है? यहाँ तक क्लियर है। अब जरा दूसरी चीज़ समझना, बहुत मज़ा आएगा। अब कुछ केसेस में ऐसा भी सुनने में आया है कि लिक्विड नाइट्रोजन का भी यूज़ किया जाता है। लिक्विड नाइट्रोजन थोड़ा कॉस्टली पड़ता है तो वो भी यूज़ किया जा सकता है, पर मोस्टली हम लोग जो नॉर्मली जो हम यूज़ करते हैं वो होता है ड्राई आइस। लेकिन ऑप्शंस में ड्राई आइस नहीं लिखा, ये एक कंट्रोवर्सी वाली बात है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि CO2 ही मोस्टली यूज़ किया जाता है, पर वो ड्राई आइस की फॉर्म में। अगर इसकी जगह ऑप्शन में ड्राई आइस हो तो आप सबसे पहले उसी को टिक करेंगे। आपकी नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, कंफ्यूज करने के लिए नहीं, समझ गए। Next, what will be the mass mass percentage of solution containing 30 gram of common salt in 220 gram of water. इसमें मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, जो मैंने पिछले अभी जो क्वेश्चन में जो फॉर्मूला लिखा है, mass mass percentage W by W percentage is equal to mass of solute divided by, देखो 220 ग्राम ऑफ वाटर लिखा है तो वाटर सॉल्वेंट की तरह वर्क करेगा, और 220 ग्राम सॉल्यूशन लिखा होता तो फिर सॉल्यूशन की तरह हम उसको लिखते हैं। अर्थात what I would like to explain you कि सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट इनटू 100। अब कर लो, अब यहाँ पे केमिस्ट्री खत्म हो जाती है, यहाँ पे मैथमेटिक्स शुरू है। इतनी इतनी कैलकुलेशन आपको करनी चाहिए। तो इसका जो आंसर आएगा वो आप ही सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में लिख देना। मैं चाहता हूं कि इसको आप ही सॉल्व करें, ठीक है। Okay, cheese is an example of which type. अब मुझे बताओ, चीज कोलाइडल सॉल्यूशन है। कोलाइडल सॉल्यूशन कौन सा होता है? जेल, यानी लिक्विड इन सॉलिड। चीज थोड़ा सॉफ्ट होता है ना, तो सॉलिड के अंदर लिक्विड होता है, उसको अपन क्या बोलते हैं? कोलाइडल सॉल्यूशन की डेफिनेशन में, कोलाइडल सॉल्यूशन की लैंग्वेज में इसको हम बोलते हैं जेल। तो ये जेल हो गया। Next, which process is used to separate mixture of two miscible liquid A and B having boiling point 56 and 65 degree respectively. थोड़ी देर पहले मैंने अभी बोला था, आप चाहें तो खैर छोड़ो, आप समझ लो, याद कर लो। मैंने आपसे बोला था कि बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस कम है। जब डिस्टिलेशन वाला क्वेश्चन आया था ना अभी, तब मैंने आपको समझाया था कि बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस कम है तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, आंख बंद करके आप इसको फॉलो कर सकते हैं। इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से समझना, मैंने इस क्वेश्चन को समझाने की कोशिश करी। एक टेस्ट ट्यूब है, इस टेस्ट ट्यूब में आपने ईथर में एक्स और वाई के मिक्सचर को बॉईल किया।
इस टेस्ट ट्यूब में एक्स और वाई के मिक्सचर को आपने बॉईल कर दिया और फिर उसको फिल्टर कर लिया, तो एक्स तो ऊपर रह गया एज ए रेसिड्यू और जो वाई है वो ईथर के साथ डिसॉल्व होके नीचे आ गया। फिर इसको छत पे रख दिया, इस कंटेनर को छत पे रख दिया, ऐसा मान लो, तो ये ईथर जो है वो इवापोरेट हो गया और वाई वाई नीचे रह गया। ठीक, अब सवाल ये उठता है कि एक्स और वाई क्या है। The given diagram represent the activity to separate a mixture of two substances. Substance X and Y are respectively. क्या होने चाहिए एक्स और वाई, समझ में आई? Sugar and common salt, acetone and water, ammonium chloride and naphthalene, ethyl alcohol and sodium chloride. देखो मेरे बेटों, मैंने आपको ये बात पहले भी बताई थी, मैं अभी फिर बता रहा हूं कि एक सब्सटेंस वो होता है जो पोलर होता है। पोलर क्या होता है मैंने आपको डिटेल में बताया था, जिसमें पोल होते हैं। और एक सब्सटेंस वो होता है यानी आयनिक कंपाउंड होता है, एक सब्सटेंस वो होता है जो नॉन पोलर होता है। अब इसको दूसरे तरीके से समझते हैं। पेट्रोल में पानी डिसॉल्व होता है? नहीं, क्योंकि पेट्रोल नॉन पोलर है और पानी पोलर है, ऐसा समझ लेते हैं। लेकिन पेट्रोल में डीजल डिसॉल्व होता है? हाँ। क्यों? क्योंकि पेट्रोल और डीजल दोनों ही नॉन पोलर हैं। अब वाटर की बात करते हैं तो वाटर में नमक डिसॉल्व होता है? हाँ होता है। अब थोड़ी से दिमाग लगाएंगे तो शुगर और कॉमन साल्ट तो हो ही नहीं सकते, क्योंकि शुगर और कॉमन साल्ट दोनों के दोनों ईथर में डिसॉल्व नहीं होते। एसीटोन एंड वाटर, वाटर तो हो ही नहीं सकता क्योंकि वो उसमें सॉल्यूबल नहीं हो सकता, लिक्विड फॉर्म में हो ही नहीं सकता। अब आप कहेंगे कि सर हम इसको याद कैसे रखें? देखो इसमें क्या होता है, दो तीन चीज़ें जो आपको याद हो जाएगी। वो कैसे कि कौन से सब्सटेंस में कौन सा सब्सटेंस डिसॉल्व होता है, सॉल्यूबल होता है, ये थोड़ा सा आपको याद रखना है। जैसे अभी मैं आपके साथ शेयर करूं कि अमोनियम क्लोराइड, जो अमोनियम जो या यहाँ पर जो है ना, जो एक्स और वाई का मिक्सचर है, जो एक्स बना है, तो ये एक्स किसका है? अमोनियम क्लोराइड का है। अमोनियम क्लोराइड, इसका जो आंसर है वो थ्री है। मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ, उसका मतलब ये नहीं है कि मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा। अमोनियम क्लोराइड है। अब ये अमोनियम क्लोराइड इसमें डिसॉल्व नहीं होता, लेकिन नेप्थलीन जो है ना वो ईथर में डिसॉल्व हो जाता है। ये थोड़ी सी चीज़ें याद हो जाएगी धीरे धीरे आप पढ़ोगे तब, क्योंकि ईथर एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है और ऑर्गेनिक सब्सटेंस को ही डिसॉल्व कर सकता है। लाइक डिसॉल्व्स लाइक, ट्वेल्थ क्लास में फर्स्ट चैप्टर में पढ़ोगे आप, like dissolves like, solution chapter ही है। कभी टाइम मिले तो ऐसे ही शुरू के दो तीन पेज पढ़ लेना, आपको समझ में आएगा, अच्छा लगेगा जब मन करे, ज़बरदस्ती नहीं है। अब लाइक डिसॉल्व्स लाइक में क्या हुआ, ईथर ने नेप्थलीन बॉल को तो डिसॉल्व कर दिया और अमोनियम क्लोराइड ऊपर रह गया, वो रेसिड्यू बन के ऊपर रह गया और अमोनियम क्लोराइड नीचे आ गया। अब अमोनियम क्लोराइड ए, क्या कहते हैं नेप, हाँ तो यहाँ तो आ, कौन डिसॉल्व हो गया, अमो, अमोनियम क्लोराइड, हाँ, और नेप्थालिन बॉल ऊपर रह गई। अब नीचे आया तो क्या हुआ, ये देख लो आप, ये अमोनियम क्लोराइड डिसॉल्व नहीं होगा। आई रिपीट, अमोनियम क्लोराइड यही रह गया और नेप्थालिन नीचे आ गया। अब धीरे धीरे उसको जब ये इवापोरेट हुआ तो नेप्थालिन के क्रिस्टल्स नीचे मिल गए यहाँ पे। तो कहने का मतलब, तो इसमें X और Y क्या है, तो X तो है अमोनियम क्लोराइड और Y है नेप्थालिन। तो एक चीज उसमें डिसॉल्व हो गई और डिसॉल्व होके नीचे गिर गई, तो नीचे गिर गई तो वो बाद में इवापोरेट होने के बाद जो बच गई तो वो हो गई नेप्थालिन। मेरा कहने का मतलब ये है कि एक चीज़ जो डिसॉल्व होगी तो वो सेपरेट कर लिया। जैसे अब नमक और सैंड है, तो सैंड और नमक को कैसे सेपरेट करेंगे, तो हम पानी डाल देंगे और मिक्स करेंगे तो जो नमक होगा वो पानी में डिसॉल्व हो जाएगा और सैंड को हम फिल्टर कर लेंगे। तो यहाँ भी कुछ वैसा ही इन्होंने किया है, जो एक्स है वो अमोनियम क्लोराइड है और वो रेसिड्यू बन के अलग हो गया, जैसा कि इसमें समझ में आ रहा है। और जो नीचे जो वाई है वो ईथर के साथ निकल गया। अब वो ईथर तो उड़ गया, उसका बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, तो जो बचा वो नेप्थलीन के क्रिस्टल्स बचेंगे। इस तरीके से आपको थोड़ा बहुत याद रखना है, आपको याद हो जाएगा धीरे धीरे। एज सच कोई बहुत ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। वैसे एनसीईआरटी ने अभी ये वाला पार्ट हटा दिया, लेकिन हम मॉड्यूल में ये चीज़ पढ़ाएंगे आपको ताकि आपके फ्यूचर के कॉन्सेप्ट क्लियर रहे, क्योंकि इसी की वजह से आपको ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक का भी आइडिया मिला। ईथर ऑर्गेनिक सब्सटेंस है, ईथर ऑर्गेनिक सब्सटेंस है, NaCl inorganic substance है, तो ऑर्गेनिक सब्सटेंस में इनऑर्गेनिक डिसॉल्व नहीं होगा। Next, what type of colloidal system is fog. देखो ये तो आप वैसे ही समझ सकते हो, फॉग का मतलब क्या होता है, गैस या धुंध जैसी दिखती है, तो धुंध में क्या होता है, वाटर के पार्टिकल्स होते हैं, तो लिक्विड इन गैस, आपको पहले से ही समझ में आ गया। Who was the scientist to make the attempt, या पढ़ लेना, लेवोजियर है। Choose the correct option about cheese. अब चीज के लिए करेक्ट ऑप्शन क्या है? Cheese is an example of emulsion in which dispersed phase and dispersed medium is solid. Dispersed phase is a liquid और डिस्पर्जन मीडियम इज सॉलिड. चलो, example of gel in which dispersed phase is solid and dispersion medium is liquid ना। Example of emulsion in which dispersed phase is solid and dispersion medium is liquid. Example of gel in which dispersed phase is liquid and dispersion medium is solid. ये बात कुछ समझ में आई, क्योंकि चीज जेल होता है और डिस्पर्स्ड मीडियम सॉलिड है और उसके अंदर डिस्पर्स्ड फेज लिक्विड आपने डाला हुआ है। नहीं, the purity of substance can be By the following except, ठीक है, purity of substance can be gained by the following except. देखते हैं मेल्टिंग पॉइंट से प्योरिटी चेक कर सकते हैं, हाँ, बॉइलिंग पॉइंट से, हाँ, क्रोमेटोग्राफी से, हाँ, फिजिकल अपीयर, फिजिकल अपीयरेंस से पता नहीं चल सकता। फिजिकल अपीयरेंस देख करके आप इसकी प्योरिटी और इम्प्योरिटी को पता नहीं कर सकते कि दूध में क्या मिला है। अगर फिजिकल अपीयरेंस से ही पता हो जाता तो लाल बहादुर शास्त्री जी वो दूध ही क्यों पीते जिसमें जहर मिला हुआ था, देख के पता नहीं चल जाता है। सही बात है ना। <laughs> बर्थडे पार्टी में हम मस्ती करते हैं, वो बर्थडे बॉय को पानी पिलाते हैं और पानी के अंदर खूब सारा नमक डाल के पिला देते हैं। अगर देखने से ही पता चल जाता तो फिर वो आप बोलो सब होशियार हो। The method for separation of mixture of common salt and ammonium chloride. देखो यार बहुत सिंपल है, ये सब चीज़ें बार बार इन्होंने एक ही सवाल पूछ रहे हैं। अब देख लो सब्लिमेशन ही आएगा, कॉमन साल्ट को कितना भी गर्म करो उड़ेगा नहीं, अमोनियम क्लोराइड उड़ जाएगा। क्वेश्चन बड़ा है, बड़ा है तो बेहतर है, समझो। क्वेश्चन कहते हैं Miss Diksha a science teacher gave a different substance to three student. One spatula full of copper sulphate was given to student one. Student one को क्या दिया? Copper sulphate. Wheat flour was given to student two. Student two को आटा दिया, व्हीट फ्लोर दिया। And ink was given to student three. Student three को क्या दी? इंक दी। इसको सबको पानी में डाल दिया। ये each student added the sample water stirred, अब उस सबको घोल दिया पानी में, है ना। अब ये नहीं बोल रहे हैं which of the following statement is incorrect about the mixture prepared by them. अब कौन सा स्टेटमेंट गलत है, इनकरेक्ट को पकड़ के चलना। कई बार इनकरेक्ट की जगह करेक्ट दिखाई देता है बच्चों को, तो इसलिए ऐसी गलती अपने को नहीं करनी है। बात समझ में आई? Particles are not visible to naked eyes in case of mixture obtained by student one and student three. Student one ने क्या बनाया? कॉपर सल्फेट और वाटर। और स्टूडेंट थ्री ने क्या बनाया? स्टूडेंट थ्री कहाँ गया? ये रहा इंक। तो इसमें पार्टिकल विजिबल नहीं होंगे नेकेड आइज से। आ, देखते हैं क्यों नहीं विजिबल होंगे भाई, देखते हैं। The path of light becomes visible in case of mixture obtained by student one. The path of light becomes visible. एक मिनट, स्टूडेंट वन ने कॉपर सल्फेट बनाया, तो कॉपर सल्फेट को जब पानी में डालेंगे तो पाथ, <laughs> कॉमन सेंस की बात है, पाथ ऑफ लाइट विजिबल का मतलब होता है टिंडल इफेक्ट शो करना, और टिंडल इफेक्ट से आपको लाइट का पाथ दिखता है। तो भैया कॉपर सल्फेट को पानी में डिजोल्व करते हैं तो वो ट्रू सॉल्यूशन टाइप बनता है, होमोजीनियस मिक्सचर बनता है, और कोई भी होमोजीनियस मिक्सचर कभी भी टिंडल इफेक्ट शो नहीं करता है। कोई बात नहीं, तो ये गलत दिया हुआ है। When passed through filter paper, particle of mixture obtained by student 2 remains behind on the filter paper. <laughs> Student 2 wheat flour, सही बात है, हो जाएगा। The particles of mixture obtained by student 3 are about 100 times bigger than the those obtained by student 1, सही है, ये सारी चीज़ें सही है। लेकिन which of the statement is incorrect about the mixture prepared by them, तो ये देख लो भाई, the path of the light becomes visible in case of mixture obtained by student 1, तो स्टूडेंट 1 के उसमें कॉपर सल्फेट के उसमें आपको ये विजिबल नहीं होगा। बात समझ में आई? अरे इनकरेक्ट हुआ ना, क्लियर हो गया, दोबारा बताऊं। Next, read the given passage and fill the blanks by choosing the appropriate option when mixture of two. अब ये ना ब्लैंक है यहाँ पे, ये एक ब्लैंक ये रहा, एक ब्लैंक ये रहा, एक ब्लैंक ये रहा और एक ब्लैंक ये रहा। अब आप इसको पढ़ो। <coughs> When mixture of two liquid having the difference of 25 degree centigrade in their boiling point is to be separated. अब कौन सा सेपरेटेड? अब देखो, is to be separated, A is used by which increases the surface area. As a result, when the vapors of both the liquids are rise, volatile liquid will condense with the vapors of volatile liquid will rise. अब देखो, अगर मान लीजिए मैं आपसे कहूं कि immiscible, when a mixture of two immiscible liquid, when a when a mixture of two immiscible liquids having a different of 25 degree in their boiling point is separated distillation flask, तो ये गलत है, क्योंकि इमिसिएबल लिक्विड को आप डिस्टिलेशन फ्लास्क में सेपरेट नहीं करोगे, काय में करोगे? वो सेपरेटिंग फनल में, वो जो होता है ना, एक कंटेनर में डाल दो और नीचे टैप से खोल लो। खैर, non volatile solute having the different 25 degree centigrade to separated by condenser, it is used to increase the cooling surface area. नहीं होगा, नहीं होगा। Read the, uh, एक minute, when a mixture of two miscible liquid, दो लिक्विड मिक्स हो गए, वाटर एंड अल्कोहल सपोज इस टाइप के, having a difference of 25 degree centigrade, सही है, एक का बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री, एक का 125 है, इस तरह का, दोनों मिक्स हो गए, समझते जाना, यहां तक गाड़ी सही चल रही है। In their boiling, uh, is used in increase the फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, उसके बाद फ्रैक्शनेटिंग कॉलम, फ्रैक्शनेटिंग कॉलम में डालेंगे, is use to which increase the cooling surface area as, as result when the vapours of both the liquid rise the less volatile liquid. Common सी बात है, जो लेस वोलेटाइल है वो राइज होगा, will condense while the vapours of more volatile liquid will rise. मैंने आपको पहले भी समझाया था। देखो, अ, अगर मान लीजिए फ्रैक्शनेटिंग कॉलम की बात करते हैं, <clears throat> मैं थोड़ा सा यहीं पे एक डायग्राम बना देता हूं। ये कंटेनर है, उसमें पानी भरा है, लिक्विड भरा है। दो लिक्विड ऐसे भरे हैं जिनका बॉइलिंग पॉइंट का, अ, डिफरेंस 25 से ज्यादा है, मानते हैं 25 से ज्यादा है, मानते हैं, तो डिस्टिलेशन। लेकिन फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन में क्या होता है, हम एक कॉलम लगा देते हैं इस तरह का, अलग-अलग टाइप के कॉलम लगा देते हैं और इस कॉलम के अंदर ऐसी बॉल्स टाइप की लगी रहती है, अलग-अलग टाइप के कॉलम्स होते हैं। मैं इस फ्रैक्शनेटिंग कॉलम को अलग से बना के बता दूं तो ये इस तरह का होता है मान लो, और इसमें अलग-अलग ऐसी बॉल्स जैसी रहती हैं, समझ गए। <coughs> अब जैसे ही मान लो 100 डिग्री और 125 डिग्री, पहले हमने 100 डिग्री वाले सब्सटेंस को गर्म किया, एक का बॉइलिंग पॉइंट 100 है, एक का 125 है, तो 100 वाला जैसे ही गर्म होगा ना तो 125 वाला भी थोड़ा बहुत इसके साथ जाएगा। तो ये क्या करता है, is use to increase the cool, cooling surface area. तो सरफेस एरिया को कूल कर देता है। कैसे? कॉमन सेंस की बात है, जैसे ये फ्रैक्शनेटिंग कॉलम जाएगा ना तो इससे टकराएगा, तो 100 वाला की एनर्जी कम हो जाएगी, 100 वाले की एनर्जी तो ज़्यादा है, 125 वाले की एनर्जी कम हो जाएगी और वो 100 वाले के साथ इवापोरेट, वेपोराइज नहीं हो पाएगा। समझ में आई? तो क्या होगा नतीजा? नतीजा ये होगा कि 125 वाला वापस नीचे बैठ जाएगा। As the result when the vapours of both the liquid rise, जैसे राइज होगा द लेस वोलेटाइल लिक्विड, जो कम वोलेटाइल है, वो कम वोलेटाइल कौन होगा? 125 डिग्री वाला volatile liquid will condense while the vapour of more volatile liquid. Common sense की बात है। तो मोर वोलेटाइल कौन होगा? जिसका बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री है, तो 100 डिग्री के आसपास आपने गर्म कर दिया, 110 कर दिया, लेकिन 125 वाला भी तो 110 पे गर्म हो सकता है, लेकिन वो 100 डिग्री वाले के साथ इवापोरेट होने लगेगा। अब जब इवापोरेट होने लगेगा तो जैसे ही इस कॉलम से टकराएगा तो वो कूल हो जाएगा। That I would like to explain you. तो मेरे हिसाब से थर्ड ऑप्शन ज़्यादा करेक्ट है। Next, homogeneous mixture <clears throat> among the following is, आंख बंद करके air. Match the column 1 and column 2 and choose the correct option using codes given below. Okay, ये मिक्सचर है और ये सेपरेटिंग टेक्निक्स है, ये दोनों को अपन चेक कर लेते हैं। मान लीजिए <clears throat> अ, सबसे पहले अपन बोले इंक, इंक को सेपरेट कैसे करेंगे? इंक को सेपरेट कैसे करोगे? अ, डिस्टिलेशन से। लिक्विड एयर को कैसे करोगे? फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से या इवापोरेशन से। देख लेते हैं। कॉपर सल्फेट और वाटर है, इसको कैसे, अ, सेपरेट करोगे? इसको सेपरेट कर सकते हो आप फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से, कोई बड़ी बात नहीं है, समझ में आ रहा है। और चौथा है एसीटोन एंड वाटर, तो एसीटोन एंड वाटर मेरे हिसाब से डिस्टिलेशन से भी हो सकता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आप अपने हिसाब से इस पर देख लो। सबसे पहले तो इंक जो होगी वो मेरे हिसाब से क्रोमेटोग्राफी से सेपरेट हो जाएगी, है ना। लिक्विड एयर जो होगा, लिक्विड एयर जो होगा वो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से सेपरेट होगा, बता चुका हूं, ठीक है। कॉपर सल्फेट और वाटर को हम क्रिस्टलाइजेशन से भी सेपरेट कर सकते हैं, यहां पे दिया हुआ है। और एसीटोन और वाटर को आप डिस्टिलेशन से डिसॉल्व कर सकते हो, जैसा भी आपको ठीक लगे। इवापोरेशन और डिस्टिले या डिस्टिलेशन से सेपरेट कर सकते हो। तो option 4 should be correct I think, जो मेरे समझ में आ रहा है। एक दो को पकड़ के चलो, अपने आप समझ में आएगा। Ink, <clears throat> liquid air, fractional distillation. Copper sulphate और वाटर को आपको मैंने बता दिया है कि वो क्रिस्टलाइजेशन से भी कर सकते हो या इवापोरेशन से कर सकते हो, जैसे आपको समझ में आए। क्रिस्टलाइजेशन से करो, इवापोरेशन से करो, हो जाएगा। वाटर इवापोरेट हो जाएगा, कॉपर सल्फेट रह जाएगा, वो भी चलेगा जैसा आपको लगे। और last but not the least, distillation, acetone and water. As such कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है। एक दो बार करोगे अपने आप समझ में आ जाएगा। I don't think इसमें कोई डाउट होगा, पर ये थोड़ा समझ के आराम से, तसल्ली से, ठंडे दिमाग से करना। Next, these student Ankit, Dinesh and Manoj were given 3 unknown substances X, Y and Z respectively during the lab activity. Okay साहब, फिर ये बॉइलिंग पॉइंट है, ये सॉल्युबिलिटी इन वाटर है, ये सब दिया हुआ है, यहां तक सब गिवन है। अब सवाल क्या पूछ रहे हैं ये, on the basis of these properties which student has chosen the correct separation technique to separate the substance from the substance water mixture. अगर इस सब्सटेंस को जिसका बॉइलिंग पॉइंट गिवन है, जो वाटर में सॉल्यूबल है या इनसॉल्यूबल है, जो भी है, उससे उसको सेपरेट करने की जो टेक्निक यूज कर रहे हैं वो कौन बिल्कुल सही कर रहे हैं, मैं उसके बारे में आपसे सवाल ये कर रहे हैं, अपन उसके बारे में बात करते हैं। अंकित सेपरेटिंग फनल, अब अंकित ने सेपरेटिंग फनल लिया है, अब अंकित को क्या मिला है? अंकित को मिला है एक्स, यानी अंकित एक्स, ये बॉइलिंग पॉइंट है 56 डिग्री और ये वाटर में सॉल्यूबल है। वाटर में सॉल्यूबल सब्सटेंस को सेपरेटिंग फनल से बिल्कुल भी सेपरेट नहीं कर सकते, तो अंकित गलत कर रहे हैं। दिनेश को क्या मिला है? वाई, ये दिनेश, मैं डी लिख रहा हूं, ये डिस्टिलेशन यूज कर रहे हैं। बॉइलिंग पॉइंट कितना है? 100 डिग्री सेंटीग्रेड और ये इनसॉल्यूबल है। जो चीज वाटर में इनसॉल्यूबल है वो तो वैसे ही नीचे बैठ गई होगी, आप उसको सिंपल फिल्टर कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से दिनेश भी गलत कर रहे हैं। मनोज फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, अब मनोज को क्या मिला है? जेड, जेड, अ, मनोज, ये लिख दिया मैंने M, M A N O J, Manoj साहब। मनोज साहब का जो बॉइलिंग पॉइंट है सब्सटेंस का 90 डिग्री सेंटीग्रेड है, जो वाटर में सॉल्यूबल है। अब 90 डिग्री और 100 डिग्री में सिर्फ 25 डिग्री से कम का गैप है, तो हमारे पास एक ही ऑप्शन है जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। तो मनोज फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन फॉलो कर रहे हैं, तो मेरे हिसाब से मनोज, मनोज इज करेक्ट, ठीक है, मनोज करेक्ट है। X and Y are miscible liquid, ठीक है। Boiling point of X is 56 degree centigrade and Y is 100 degree centigrade. Which separation technique can be used to separate X and Y from the mixture? आइए बात करते हैं सेपरेटिंग फनल। जब मिसिएबल है तो सेपरेटिंग फनल काम नहीं आएगा। बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस 25 से ज़्यादा है तो I don't think कि कोई दिक्कत है, सिंपल डिस्टिलेशन करो और आराम से ये सेपरेट हो जाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल ऑफ एलिमेंट, एलिमेंट का एग्जाम्पल एक ही आयरन, सॉल्ट, अमोनिया और वाटर कंपाउंड है। Nandita as a substance Y, अब देखो सवाल लंबे चौड़े हैं, थोड़ा सा आपको डराने के लिए लंबा चौड़ा सवाल लिख दिया, नंदिता को ये मिला और यूं यूं ऐसा वैसा उसने किया। आराम से पढ़ो, सवाल में कोई टेंशन नहीं होगी। नंदिता है जे सब्सटेंस वाई, नंदिता के पास वाई सब्सटेंस है जिसका बॉइल्स, जो बॉइल होता है मतलब बॉइलिंग पॉइंट। अब बॉइलिंग पॉइंट कितना है? 388 के।
And it is miscible with water. Y water में मिसिएबल है, यानी Y प्लस वाटर, ठीक है। Y does not is immiscible, I am sorry, यहाँ इमिसिएबल है, मैंने कहा ना ऐसी गलतियां हो जाती हैं। <laughs> हाँ, बड़े-बड़े, अ, एग्जाम्स में ऐसी छोटी-छोटी गलतियां हो जाती है और लाइफ में वाट लगा देती है, क्योंकि एक नंबर का मतलब है आप पचासों नंबर नीचे आ जाओगे, समझ गए। इसलिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ ऐसी गलती मत करना जिसे मैंने करी है, है ना। इमिसिएबल, तो Y plus water no reaction, <laughs> समझ गए ना मैंने ऐसी गलती क्यों करी थी, ठीक है ना। Y does not react with water, ठीक है। Which of the following separation method will Nandita adopt to separate Y? अब Y को अलग करनी है from the mixture containing another substance Z, यानी Y के साथ एक Z भी घुसा हुआ है और Z का बॉइलिंग पॉइंट 278 केल्विन है। और एक इंटरेस्टिंग चीज, Y and Z are, Y and Z are miscible. ये एक इंपॉर्टेंट चीज इन्होंने बोल दी, Y और Z एक दूसरे में मिसिएबल हैं, मिक्स हैं। बात समझ में आई? पानी के एक कंटेनर लिया, इस कंटेनर में Y है, Z है और वाटर है, है ना। अब ये नहीं बताया कि Z और Y वाटर में मिसिएबल है कि इमिसिएबल। Y का बता दिया, Y वाटर में मिसिएबल नहीं है, लेकिन Y और Z आपस में मिक्स है। तो ये पूछ रहे हैं कि भैया ये बताओ इनको हम सेपरेट कर रहे हैं तो अब कैसे करेंगे। सबसे पहले Y का बॉइलिंग पॉइंट कितना है, 288। 288 का मतलब हो गया लगभग लगभग 115 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास, और वाटर का बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेंटीग्रेड है। और जो Z है इसका 278, 278 का मतलब हुआ 25 केल्विन। तो 25 केल्विन, 25 डिग्री सेंटीग्रेड और 100 से भी ऊपर की जो वैल्यू वाला जो सब्सटेंस है, इनको अलग करने का बहुत ही आसान तरीका है डिस्टिलेशन। आप इसको बड़े आराम से, ये डिस्टिलेशन है, और थोड़ी देर पहले जो मैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन की बात कर रहा था वो ये, समझ गए। तो डिस्टिलेशन में डायरेक्ट कंटेनर में, अब समझ लो, इसको भी समझ लो, जो बच्चों ने अगर क्लास मिस कर दी हो या उनको नहीं मालूम हो तो मैं समझा देता हूँ, अभी समझ लो। अगर डिस्टिलेशन की बात करें तो एक फ्लास्क लेते हैं और फ्लास्क में जो भी सब्सटेंस है उसको डाल देते हैं। अगर दो सब्सटेंस का बॉइलिंग पॉइंट 25 से ज़्यादा है तो, एक का 100 है, एक का वन वन थर्टी है, तो लगभग 25 से ज़्यादा है तो गर्म करेंगे तो जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम है वो पहले इवापोरेट होगा, और जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम है उसी टेम्परेचर के आसपास ही हम बॉईल करते हैं। अब इसको गर्म करेंगे तो क्या होगा मेरे बेटों, जो सा कम बॉइलिंग पॉइंट है वो आ जाएगा और इधर से आके ये कूलेंट है यहाँ से अपने को मिल जाएगा। यहाँ भी वही काम हो रहा है, क्योंकि वाटर से तो कोई लेना देना है ही नहीं, वाटर से तो अपन सेपरेट कर ही लेंगे। अब जिसका कम बॉइलिंग पॉइंट है या वाटर भी इसमें रहेगा तो कोई नुकसान थोड़ी कर रहा है, अपन गर्म कर रहे हैं, तो जिसका बॉइलिंग पॉइंट 25 डिग्री सेंटीग्रेड है वो इससे होके अलग हो जाएगा। अलग हो जाएगा, कौन अलग हो जाएगा? जेड। ध्यान से समझना, जेड अलग हो गया और जेड अलग होने के बाद वाई, वाई और वाटर रहेंगे, वाई और वाटर दोनों एक दूसरे से सेपरेट हैं तो बस सेपरेटिंग फनल से अलग कर देंगे। ये होता है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, इसको भी समझ लो। इसमें क्या होता है, जो सब्सटेंस है उसका बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस 25 से कम है, एक का 90 एक का 100 है, अभी पिछले क्वेश्चन में हम देख चुके हैं। तो 90 वाले को जैसे ही गर्म करेंगे ना तो 90 के साथ 100 वाला भी इवापोरेट हो जाता है, समझ गए। तो ये जो कॉलम है, इस कॉलम के अंदर ऐसे डॉट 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 लगे रहते हैं, तो वो उसको उससे टकराता है। तो जो 90 वाला उसकी एनर्जी तो वो तो 100% वेपर बन गया, वो तो उड़ जाएगा, और जो 100 वाला है उसकी एनर्जी थोड़ी डाउन हो जाएगी, और जैसे उसकी एनर्जी डाउन होगी तो वो वापस नीचे आ जाएगा। इसीलिए मैंने बताया था जो फिल इन द ब्लैंक्स वाला क्वेश्चन था वो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से ही था। इस तरह के क्वेश्चन में थोड़ा सा दिमाग ज़्यादा लगता है, आराम से सॉल्व करें, और अगर ज़्यादा दिक्कत आ रही है तो उसको छोड़ दे, पहले अगला क्वेश्चन करें जो स्पीड से हो जाए। जो स्पीड से हो जाए उसको पहले कर लो, बाद में उसको सर्किल कर दो, लास्ट में उसको अटेम्प्ट कर लेना। Now question number 29, Ranchi prepared a salt solution with concentrated. अब देखो ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है, थोड़ा दिमाग लगाना। सॉल्यूशन जो है मास बाय मास उसकी वैल्यू दी गई है, मास परसेंटेज, और वाटर यानी सॉल्वेंट दिया है, सॉल्यूशन नहीं दिया, सॉल्वेंट दिया है। Abhinav prepare the salt solution by dissolving the same amount of salt but in 180 gram of water. What is the concentration of mass by mass percent solution prepared by Abhinav? देखो भैया सिंपल सा है, तरीका बता देता हूँ, आप खुद सॉल्व करें तो बहुत अच्छा है, फिर भी बता देता हूँ। इसने जो 11.2 रांची ने क्या काम किया, रांची ने क्या किया, जो percentage by W by W percentage है वो तो वैल्यू दी गई है, है ना। अब इसमें जो वाटर जो है वो सॉल्वेंट है 320, सॉल्यूट कितना है वो मुझे नहीं मालूम, और ऊपर लिखना है मुझे सॉल्यूट इनटू 100। <clears throat> ये क्लियर हो गया? मैं तरीका बता दे रहा हूं, फिर मत कहना कि समझाया नहीं, तरीका बता दिया। ये सॉल्यूट आ गया। अभिनव ने क्या किया, अभिनव ने अभिनव ने क्या किया कि एक सॉल्यूशन बनाया जिसमें सॉल्यूट की क्वांटिटी तो वही ले ली एक्स, है ना, एक्स ले ली, और वाटर कितना लिया, 180 ग्राम ले लिया इंटू हंड्रेड। तो ये वैल्यू कितनी आई ये पता करना है, सीधी सी बात है। आपको कुछ नहीं करना, आपको कुछ भी नहीं करना, <clears throat> यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालनी है और यहाँ पे पुट कर देनी है और जो वैल्यू आएगी वो निकाल देना है और कुछ भी नहीं करना। मैंने सॉल्व किया था, इसका आंसर आ रहा है फोर्थ, 18.3 के आसपास। आप सॉल्व करके चेक कर लेना, नहीं आए तो मुझे कमेंट कर देना, ठीक है। ये आपको करना है, तरीका मैंने आपको बता दी। केमिस्ट्री तो यहीं खत्म हो गई। फिजिकल केमिस्ट्री का पेपर 50% टाइम में ख़त्म हो जाए अगर उसमें कैलकुलेशन नहीं हो तो। वो मैथमेटिक्स की वजह से टाइम ज़्यादा लेता है, इसलिए समझा रहा हूँ। मैं सभी स्टूडेंट्स को एक ही बात कहता हूँ कि अपना कैलकुलेशन स्ट्रांग बनाए, स्पेशली बायोलॉजी वाले स्टूडेंट। अगर आप फ्यूचर में बायोलॉजी लेना चाहते हैं, मैथ्स आपको पसंद नहीं है, तो भी आपको कैलकुलेशन स्ट्रांग करनी है, क्योंकि मैथ्स से भागने से काम नहीं चलेगा, क्योंकि फिजिक्स आपको इलेवन ट्वेल्थ तक पढ़नी है। नाउ ये बड़ा अच्छा सवाल है और इस सवाल में मैं आपको एक ट्रिक भी बताने वाला हूँ। ट्रिक मतलब एक कॉन्सेप्ट, ताकि आपको समझ में आ जाए कभी भी इस तरह का कोई सवाल है। क्रोमेटोग्राफी से रिलेटेड सवाल है। Use of drugs like ephedrine and insulin by athletes is banned. जो भी एथलीट होते हैं आपको पता होगा डोपिंग टेस्ट किया जाता है। जब भी कोई एथलीट होते हैं तो उनके यूरिन टेस्ट किया जाता है और यूरिन टेस्ट करके चेक किया जाता है कि उसने कोई एंटी ऐसी कोई मतलब कोई मेडिसिन तो नहीं ली है जिसको ड्रग बोलते हैं, जो कि बॉडी को एक्टिव करती है। <clears throat> ऐसी कोई भी वो मेडिसिन नहीं लेते। अगर कोई ऐसी मेडिसिन लेते हुए पकड़ा जाता है कोई भी खिलाड़ी, इवन हमारे इंडिया के भी कई खिलाड़ी पकड़े गए ओलंपिक में, तो उनको लाइफ टाइम के लिए बैन कर दिया जाता है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, तो ये वो चीज़ है। Rakesh, Amit, Deepak and Tarun were asked by trainer to give their urine sample. हर खिलाड़ी को वहाँ पे अपना यूरिन सैंपल देना होता है। चलिए अब देखते हैं, टेस्ट किया उन्होंने। Chromatogram of the urine sample are drugs are showing below. अब देखो ध्यान से सुनना, मैं कुछ ग्राफ को पढ़ना सिखा रहा हूँ। मैथमेटिक्स में भी और फिजिक्स में भी आगे जाके कई, जब आप इलेवन ट्वेल्थ में जाएंगे तो कई बार ऐसा होगा कि आंसर ग्राफ से ही सॉल्व हो जाएगा। इसीलिए मैं आपको <clears throat> अभी समझा रहा हूं कि ग्राफिकली अप्रोच कैसे लगाई जाए, नंबर वन। और नंबर टू, आपको यह भी ध्यान रखना है कि ग्राफ पढ़ते कैसे हैं, ठीक है। बहुत ध्यान से समझना, बहुत अच्छा सवाल है, बहुत ही अच्छा सवाल है, आप लोगों के लेवल के लिए अच्छा सवाल है, इसलिए मैं समझा रहा हूँ। देखो पहली चीज़ है इसमें, ये तो मेडिसिन हो गई, ये इंसुलिन हो गया, है ना। अब ये राकेश का <clears throat> जो रिजल्ट आया, ठीक, ये अमित का रिजल्ट आया, ये दीपक का रिजल्ट आया और ये तरुण का रिजल्ट आया। अब इन्होंने बोला है <clears throat> इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो गलत है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट मैंने थोड़ी देर पहले भी कई बार बताया, इनकरेक्ट और करेक्ट को पकड़ के चला करो, है ना, मैंने समझा दिए सारे क्वेश्चन। इनकरेक्ट जहां पे आया वहां गलत है, करेक्ट नहीं, इनकरेक्ट। वो ये नहीं लिख रहा which is the wrong, wrong word use नहीं करते आजकल, इनकरेक्ट यूज करते हैं। Study the given chromatogram carefully and choose incorrect statement among the following. पहला, Deepak used both the drugs. Sir हमें कैसे पता चलेगा दीपक ने दोनों ड्रग्स यूज करी हैं? कुछ नहीं करना आपको, ये जो इंसुलिन वाली, मैं, मैं थोड़ा सा सर्किल बना रहा हूं, ये और ये, इसके साथ जो मैच कर रहा है ना वो सही है। Deepak use both the drugs, आइए देखते हैं। तो एक ये वाला जो पॉइंट है ये इसके साथ मैच कर रहा है और एक ये वाला इसके साथ मैच कर रहा है। दीपक ने दोनों ड्रग यूज करी है तो ये करेक्ट है। Rakesh and Deepak use insulin, ये राकेश है, राकेश ने ये वाली ड्रग यूज करी है और इंसुलिन नहीं, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये इसके सामने नहीं आ रही है, ये अमित का है, सॉरी, राकेश, ये राकेश ने ये वाली ड्रग यूज करी है पर इंसुलिन के सामने ये नहीं आ रहा, ये वाला कह रहा था मैं, ये इंसुलिन के सामने नहीं आ रहा है, इसका मतलब ये गलत है। दीपक यूज्ड इंसुलिन, ये दीपक है, ये दीपक ने इंसुलिन यूज करी है, ये यहां से यहां तक, लेकिन राकेश ने इंसुलिन यूज नहीं करी, तो ये करेक्ट ऑप्शन है। <clears throat> राकेश यूज एपिड्रिन, ये देखो, ये, ये, ये राकेश है, ये राकेश का ये, ये एपिड्रिन सही है, राकेश ने एपिड्रिन यूज करी है। Amit and Tarun did not use any of the drug. अब ये देखो, अमित ने ये भी, ये भी कोई यूज नहीं करी, तरुण ने, तरुण ने भी कोई भी यूज नहीं करी, ये, ये इधर भी यूज नहीं करी, इधर भी यूज नहीं करी। तो इस तरीके से इस ग्राफ को पढ़ते हैं। एग्जाम में क्या करना, इसको कॉपी को उल्टा कर लेना। ये देखो मैंने यहाँ उल्टा किया हुआ है, अब मैं जो इधर देख रहा हूं उसको पकड़ लो। ये इंसुलिन है, ये इंसुलिन है, है ना, इस तरीके से पकड़ के चलो। ये यहां से, ये स्टार लाइन है और ये सॉल्वेंट फॉन्ट है, यहां से पकड़ के चलो। ये राकेश है, ये राकेश, ये इंसुलिन, ये इंसुलिन है, तो ये इधर से यूं देख लो, ये यूं देख लो, है ना, ये राकेश है, ये, ये एपिड्रिन, ये ऐसा देख लो। तो इस तरीके से देख लोगे तो भी समझ में आएगा और इस तरीके से देख लोगे तो भी समझ में आएगा। जैसे ये अमित है, अमित ने कोई भी ड्रग यूज नहीं करी, तो ड्रग कौन कौन सी है हमारे पास?
ये वाली और ये वाली, क्या इन दोनों का अमित से कोई रिश्ता है? ये देख लो, यहाँ भी नहीं है और यहाँ भी नहीं है। अमित का तो यहाँ पर है। तरुण कहाँ है? ये तरुण रहा, ये यहाँ भी कुछ नहीं है और यहाँ भी कुछ। सिंपल सी लाइन को मैच करना है। अगर आपको दिक्कत हो रही है तो मैं दोबारा से समझा देता हूं। ये वाली जो मेडिसिन है, कलर चेंज कर देता हूं, ये वाली जो मेडिसिन है, ये और ये, ये दो जो मेडिसिन है, ये जिसके सामने से क्लिक हो रही है उसी ने वो मेडिसिन ली है। जैसे इंसुलिन है, इंसुलिन किसने ली है? इसने, दीपक ने। तो Deepak use both the drugs, इसने दीपक ने ये वाली भी ली है और इसको जब मैंने यूं किया तो ये, ये इसके साथ आ रहा है, ये नहीं आ रहा। राकेश एंड दीपक यूज इंसुलिन, दीपक ने इंसुलिन यूज करी है पर राकेश ने इंसुलिन यूज नहीं करी, राकेश ने ये वाली यूज करी है। समझ जाओ, Rakesh use ephedrine, Rakesh use this, ऐसे। Amit and Tarun did not use any of the given. अब देखो अमित को पकड़ के चलते हैं, ये अमित का तो आ ही नहीं रहा उसमें लाइन में, ये अमित यहाँ पे ही रह गया, एक ये यहाँ पे रह गया, तो ये दोनों आ ही नहीं रहे। तरुण, तरुण यहीं पे रह गया और एक यहाँ रह गया और एक यहाँ रह गया, तो ये इन दोनों वाइट वालों से कोई भी क्लैश नहीं हो रहा है। तो इस प्रकार से आप जब भी कोई चीज़ को कंपेयर करेंगे ना इस तरीके से ग्राफिकली, तो you will feel, you will get answer easily. Copy को पलट के ऐसे जैसा भी हो वैसा देख लेना, अपने हिसाब से आपको समझ में आ जाएगा। Now the solubility of potassium chloride at 20 degree centigrade is 34.7 in 100 gram of water. The density of solution is this. What is the W by V percentage of the potassium chloride in the solution? ये सवाल जो है ना, ये सवाल थोड़ा लेंदी है, lengthy in the sense calculation point of view से। मैं आपको तरीका समझाता हूँ, कभी भी डेंसिटी दी जाए तो थोड़ा सा ध्यान रखना है। इस सवाल को स्टेप बाय स्टेप करता हूँ, आगे कैलकुलेशन आप ही करोगे, मैं आपको समझा देता हूँ। देखो सॉल्यूट, सॉल्यूट क्या है? सोडियम क्लोराइड, मैं ब्रैकेट में पोटेशियम क्लोराइड जो भी है, ये कितना है? 34.7 ग्राम। कितना? सॉल्वेंट, सॉल्वेंट क्या है बेटा? वाटर। ये कितना है? 100 ग्राम।
आराम से समझना, ये बोल रहे हैं इन दोनों को मिला दिया, इन दोनों को मिला दिया। अब इन दोनों को मिला दिया तो जो सॉल्यूशन बना उसकी जो डेंसिटी है, डेंसिटी कितनी है? 1.3 ग्राम पर मिलीलीटर, ठीक है। अब उस सॉल्यूशन का ये W by we percentage पूछ रहे हैं, ठीक है। मान लो मैंने इन दोनों को मिला दिया तो मेरे पास जो सॉल्यूशन बनेगा ना मेरे बेटों, वो कितना बनेगा? 100 प्लस 34.7, तो you will get 134.7 ग्राम। ये हो गया सॉल्यूशन का वेट। वेट कह दो या मास कह दो, आपको पता होना चाहिए कि डेंसिटी, आपको पता होना चाहिए कि डेंसिटी बराबर होता है मास अपॉन वॉल्यूम। डेंसिटी बराबर मास अपॉन वॉल्यूम होता है। You should know about that. तो भैया ये तो हो गया मास। अब W बाय we निकालने के लिए, W बाय we निकालने के लिए मेरे पास W तो है, मास ऑफ सॉल्यूट तो है, पर वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन नहीं है। मेरे पास तो मास है, वॉल्यूम तो है ही नहीं। तो वॉल्यूम हम इससे निकालेंगे कि volume is equal to mass upon density. Mass कितना है मेरे पास? 134.7 ग्राम, और डेंसिटी कितनी है? 13.5। तो you will get volume बराबर, अ, मास अपॉन डेंसिटी। तो ये हो गया 134.7 अपॉन क्या है मेरे बेटों, वॉल्यूम कितना है, सॉरी डेंसिटी कितनी है, 1.3 ग्राम पर मिलीलीटर, और ये हो गया ग्राम। तो ओवरऑल ये बन जाएगा 134.7 अपॉन 1.3 मिलीलीटर। क्लियर हो गया? Yes sir. अब आपको कुछ नहीं करना, ये वैल्यू एज it is यहां पे रख देनी है, यानी यहां पे W बाय वी परसेंटेज कितना होता है, 34.7 अपॉन 134.7 इंटू ये ऊपर चला जाएगा 1.3 इंटू 100, तो ये हो गया W बाय वी परसेंटेज। अब आप इसको सॉल्व करते रहिए, ठीक है। तो you will get I think Third option is correct. तो वो आप चेक कर लेना, चेक करके मुझे कमेंट में बताना कि ये सही है कि नहीं। बस इतना ही करना और कुछ नहीं करना। डेंसिटी जहां भी आ जाए, इस क्वेश्चन को पढ़ाने का, इस क्वेश्चन को समझाने का एक ही मोटो है कि कभी भी आपको वेट दे दिया जाए और वॉल्यूम में आंसर निकालना पड़े तो आपको डेंसिटी पता होना ज़रूरी है। और अगर आपको वॉल्यूम दे दिया जाए और वेट निकालना हो तो डेंसिटी से पता कर सकते हैं। एक इंफॉर्मेशन और देता हूं, वाटर के लिए डेंसिटी 1 होती है, प्योर वाटर के लिए डेंसिटी 1 होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लो मेरे पास 15 मिलीलीटर वाटर है तो मेरे पास 15 ग्राम ही वाटर होगा। मेरे पास 100 मिलीलीटर वाटर है तो 100 ग्राम ही वाटर होगा, ये याद रखना, क्योंकि वाटर की डेंसिटी 1 है। कई बार एग्जाम में आपको वाटर की डेंसिटी नहीं दी जाती और बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर आपने डेंसिटी तो दी नहीं। तो एग्जामिनर ये सोचता है कि आप अगर इतनी साइंस पढ़ रहे हो तो आपने इस लेवल के क्वेश्चन किए तो आपको ये पता होना चाहिए। 11th लेवल पे हम ये बात बोलते हैं कि बच्चों याद रख लो, रट लो कि वाटर की डेंसिटी 1 ग्राम पर मिलीलीटर या 1 किलोग्राम पर लीटर होती है। Next, suitable method for separation of pure naphthalene and sandy naphthalene is. भैया प्योर नेप्थलीन हो और सैंडी नेप्थलीन हो तो हम क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, उसको मिक्स कर देंगे और एक पर्टिकुलर सब्सटेंस में डिसॉल्व करके उसका क्रिस्टलाइजेशन कर लेंगे। क्रिस्टलाइजेशन के बाद क्या होता है, सब्सटेंस बिल्कुल प्योर फॉर्म में हमको मिलता है। Example of aerosol is, aerosol का मतलब क्या होता है, एयर डिस्पर्स्ड मीडियम है और सॉलिड पार्टिकल उसमें क्लाउड्स की तरह होते हैं, मतलब एयर में पार्टिकल्स होते हैं, तो उसको बोलते हैं aerosol. Last but not the least, method of separation of cream from milk is, mixie में घुमाते हैं ना, ड्र, क्रीम ऊपर आ जाता है। समुद्र मंथन हजारों साल पहले किया गया था, तो समुद्र को मंथन किया गया था, समुद्र के अंदर की चीज़ें सब बाहर आई थी। तो वैसे मिल्क का जब मंथन करते हैं तो उसको बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन। सेंट्रीफ्यूगेशन करेंगे तो क्या होगा, अंदर के सब्सटेंस बाहर आएंगे। ऑलमोस्ट सारी चीज़ें मैंने आपको क्लियर कर दी है। पर्टिकुलर कोई और क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा तो आप उसको कमेंट कर देना, मैं आपको समझा दूंगा। बाकी पढ़ के जितना हमने पढ़ा दिया है उसको पढ़ लिया, मॉड्यूल पढ़ लिया, तो अब ये क्वेश्चन आपके लिए ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होंगे। पर फिर भी मैंने सभी का सॉल्यूशन बना दिया है कि अगर पर्टिकुलर कोई क्वेश्चन में डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर देना, I will explain you. Okay then, okay, see you in next video, have a nice time, good bye.